कंधना रनौत का पॉपिलर शो लॉक अप सीजन दो के साथ वापसी कर रहा है। ऐसे में फैंस के मन में सवाल उठने लगे हैं कि इस बार शो में वह किस सेलेप को कंटेस्टिन के रूप में देख पाएंगे। इस कड़ी में दो एंटर्टेनिंग पसनालिटीज के नाम सामने आये हैं। पहली शरलीन चोपडा और दूसरी राखी सावन्थ। जी हाँ, दोनों ही एक्ट्रेस फुल ओफ ड्रामा रही हैं। ऐसे में अगर ये शो में आ जाती हैं, तो कंटना के शो के तीखेपन का मज़ा दोगुना हो जाएगा। खबरों के मुताबिक शरलीन चोपडा और राखी सावन्थ को ये शो ओफर हुआ है। हाला कि अभी तक ये कंफर्म नहीं है कि दोनों का शो को लेकर जवाब क्या रहा है। वहीं इस बारे में शरलीन और राखी में से किसी का भी कोई आधिकारिक बयान सामने नहीं आया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक शरलीन चोपडा और राखी सावन्थ को इस शो के लिए अप्रोच किया गया है। बता दें, इन दोनों ही परस्नालिटीज का आपसी रिष्टा बड़ा ही खटा मिठा रहा है। कई दफा सोशल मीडिया पर इन दोनों को लड़ते जगड़ते और एक दूसरे को टौन कस्ते देखा जाता रहा है। वही हाल ही में इन दोनों की फिर से दोस्ती हुई है। राखी के बुरे वक्त में शरलिन ने उन्हें बहन बनकर संभाला, ऐसा एक्ट्रेस राखी का कहना है। राखी सावन को आदिल से मिले धोखे के बाद शरलिन उनके समर्थन में खड़ी नजर आई, जिसके बाद राखी ने भी शरलिन को गले लगा लिया और उन्हें ऐसा करने के लिए शुक्रिया कहा।